हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग एक नया सब्जेक्ट और एक नया टॉपिक के साथ आगे बढ़ेंगे दोस्त, जो आजकल बहुत सारे competitive exam में और अपने एकेडमिक्स में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। वो टॉपिक कोई और नहीं दोस्त, हम लोग का साइंस का light चैप्टर है, जो Class 10 में चैप्टर नंबर 1 है। किसी किसी बुक्स में कोई और चैप्टर में आया है, किसी में 3 है, किसी में 4 है, बट light हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। light, आखिर light क्या होता है? Light, L I G H T, light बोले तो प्रकाश। क्या होता है दोस्त? What is light? तो आपसे अगर कोई पूछेगा तो बोलेंगे सर हम तो पढ़े हैं light एक तरह का एनर्जी का सोर्स है। बहुत बढ़िया बात है बाबू, light एक एनर्जी का सोर्स है। आप बोलेंगे सर light हम लोगों को किसी चीज़ को देखने में हेल्प करता है। बहुत बढ़िया बात है, बिल्कुल हेल्प करता है, बिना light के हम लोग कोई चीज़ देख नहीं सकते। तो हम लोग आज बहुत बेसिक से शुरू करेंगे दोस्त, बहुत बेसिक से, ताकि हमारा कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर होता चले। प्लस किसी भी तरह का क्वेश्चन कोई आपसे घुमा के पूछने की कोशिश करे तो हम लोग अपने लेवल पे ट्राई करेंगे कि क्वेश्चंस छूटे ना। तो कुछ बेसिक चीज आज हम लोग सीखते हैं। सबसे पहला चीज ये है कि light जिस ऑब्जेक्ट से निकलता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त? Luminous object. जिससे light निकलता है, light एमिट होता है, उसको क्या बोलते हैं? Luminous, L U M I N O U S, luminous object बोलते हैं दोस्त। इसको प्रदीप्त वस्तु भी बोलते हैं। इससे light निकलती है। ये दो तरह का होता है दोस्त, एक होता है हमारा नेचुरल, एक होता है नेचुरल, दूसरा होता है हमारा मैनमेड। नेचुरल बोले तो प्राकृतिक, मैनमेड बोले तो हम लोग का बनाया हुआ, हम लोग का बनाया हुआ, कृत्रिम बोल सकते हैं इसको, कृत्रिम तरीके से बनाया हुआ। तो नेचुरल luminous object क्या हो सकता है? सन है, स्टार है, ये सब क्या है? नेचुरल है दोस्त। नेचुरल उससे light निकलता है। कहीं आग लगी हुई है उससे light निकल रहा है, कहीं, अ, जैसे फायरफ्लाइज होता है उससे खुद से light आता है।
मतलब जो खुद से light एमिट करते हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त? luminous object, जो नेचुरल होता है। अगर मैनमेड की बात करते हैं, जो इंसान के द्वारा बनाया गया है, तो हमारा बल्ब, ट्यूबलाइट, ये सब क्या है? इंसान का बनाया हुआ है दोस्त। हम चाहे तो स्विच ऑफ स्विच ऑन कर सकते हैं, लेकिन अब बोले हम सन को बोलेंगे बंद करने दोस्त, पॉसिबल नहीं है, ठीक है। हाँ, पृथ्वी घूम जाएगी, हमको नहीं दिखेगा तो अंधेरा हो सकता है, बट हम लोग सन को बंद नहीं कर सकते, ठीक है। नॉन luminous object, जिससे कि light नहीं निकलती है, अप्रदीप्त। तो कैसा हो सकता है? जैसे कलम हो गया, हम खुद हो गए, बोर्ड हो गया, दीवार हो गया, कोई भी ऑब्जेक्ट ले लीजिए जो खुद से light एमिट ना करता हो, उसको हम लोग नॉन लुमिनस बोलते हैं दोस्त। चलिए यहां तक तो क्लियर हो गया कि light किससे निकल रहा है, light किससे नहीं निकल रहा है। अब एक दूसरा सवाल होता है, अभी अब थोड़ा देर पहले आप ही हमको बोले थे कि सर जिस हम लोग को light हेल्प करता है किसी वस्तु को देखने में, तो आप ये हमको बताइए कि कोई भी चीज़ हमको कब दिखती है? क्वेश्चन तो है ना दोस्त। मान लेते हैं कि हम एक किताब को देख रहे हैं, आपको चूंकि देख नहीं रहे, मान लेते हैं कि आप मेरे सामने हैं, हम आपको देख रहे हैं, किसी किताब को देख रहे हैं, किसी फ्रिज को देख रहे हैं, किसी स्टार को देख रहे हैं, किसी light को देख रहे हैं, किसी बुक को, हम किसी भी चीज को अगर देख रहे होते हैं तो कैसे देख रहे होते हैं? आप बोलेंगे सर light होता है इसलिए देख लेते हैं, सर light मेरे आंख पे आ रही है ना सर, तो हमको दिख रहा है वहां पे। तो भैया एक सवाल ये होता है कि अगर हम आपको उठा के अंधेरे कमरे में लेके जा दें, पहुंचा दें, आप बोलेंगे सामने में बहुत सारा सामान रखा हुआ है, आप चल लेंगे क्या? नहीं, आप चल पाएंगे। क्यों? light आपके ऊपर होना जरूरी नहीं है, light उस वस्तु पे होना चाहिए जिसको हमको देखना है। जैसे मान लेते हैं कि यहां पर मान लेते हैं कि एक बॉल है और इस बॉल को हमको देखना है और यहां पर एक आदमी है, जैसे मान लेते हैं कि ये आदमी है, अब इस आदमी को देखना है इस बॉल को, तो light क्या होना चाहिए? light कहां होना चाहिए? इस आदमी के ऊपर? नो, इस आदमी के ऊपर light नहीं होना चाहिए। तो light कहां होना चाहिए? light एक्चुअली में यहां ना होकर light इस बॉल पे होना चाहिए, इस बॉल पे light होना चाहिए। यहां light हो ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, because this person has to see this ball. इस आदमी को देखना है इस गेंद को, ना कि इस गेंद को देखना है आदमी को, ठीक है। तो light क्या होना चाहिए? light इस बॉल पे होना चाहिए, ठीक है। और यहां से जो रिफ्लेक्शन होगा वो इसकी आंखों में होगा और इस बंदे को ये गेंद दिख जाएगी।
यानी कि कोई भी चीज हमको देखने के लिए light उस वस्तु पे होना चाहिए, ना कि हमारे ऊपर। क्लियर है दोस्त? तो एक चीज और क्लियर हुआ आज हमारा कि light किसी वस्तु पे पड़कर हमारे आंखों पर आएगी तब हमको वो चीज दिखेगा। और इस पूरे प्रक्रिया को क्या बोलते हैं दोस्त? रिफ्लेक्शन। क्या बोलते हैं? रिफ्लेक्शन, यानी कि परावर्तन। क्या बोलते हैं इसको? परावर्तन बोलते हैं दोस्त। यानी light इस वस्तु पे पड़ेगी, इस बॉल पे पड़ेगी और यहां से रिफ्लेक्ट होकर मेरे आंखों तक आएगी, तब जाकर हमको ये गेंद दिखेगी। क्लियर हो गया? चलिए एक चीज और हम लोग क्लियर हुआ। अब अगला एक चीज देखते हैं। अगर हम लोग कोई चीज को देखते हैं, मान लेते हैं कि हम लोग किसी चीज को देखें, आज चूंकि हम लोग बेसिक चीज पढ़ रहे हैं दोस्त, किसी चीज को देखते हैं तो देखने के लिए क्या होना चाहिए, क्या क्या चीज जरूरत है? एक तो light चाहिए, परफेक्ट, वस्तु चाहिए जिसको हम लोग को देखना है, और तीसरा हमको अपना आंख चाहिए दोस्त, क्योंकि जब तक हम देखेंगे नहीं तब तक हमको पता कैसे चलेगा, बिना आंख के हम लोग कोई चीज देख कैसे सकते हैं। ठीक है, तब एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं दोस्त हम लोग। तो light कैसे हमारे आंखों तक आ रही है, light कैसे मूव कर रही है? तो light जो मूव करती है दोस्त वो हमेशा सीधी रेखा में चलती है। light हमेशा सीधी रेखा में चलती है, तो इसको क्या बोलते हैं? Light moves in a straight line. Light straight line move करती है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Rectilinear propagation of light. Clear हो रहा है? light जो सीधी रेखा में मूव करती है, इस प्रोसेस को, इस प्रक्रिया को हम लोग रेक्टिलीनियर प्रोपेगेशन ऑफ light बोलते हैं। रेक्टिलीनियर मतलब एक सीधी रेखा में, प्रोपेगेशन मतलब फैलना, light मतलब प्रकाश, प्रकाश का एक सीधी रेखा में फैलना को हम लोग रेक्टिलीनियर प्रोपेगेशन बोलते हैं। क्लियर हो रहा है? चलिए यहां तक ये हो गया। आप चाहे तो उसको साबित कर सकते हैं कि light सीधी रेखा में कैसे चलती है। आपके बुक्स में एग्जाम्पल होगा, एक एग्जाम्पल हम भी आपको दे देते हैं। एक इस तरह का पाइप ले लीजिए, छोटा सा एग्जाम्पल है, कभी भी आप कर सकते हैं। इस छोटा सा पाइप ले लीजिए, पाइप से ऐसे करके देखेंगे तो आपको कोई भी ऑब्जेक्ट दिख जाएगा। बस इसको थोड़ा सा मोड़ दीजिए पाइप को, आप देखेंगे तो कोई चीज़ नहीं दिखेगा। सिंपल। इसका मतलब क्या हुआ, light वहां से रिफ्लेक्ट होकर आपके आंखों तक स्ट्रेट नहीं पहुंच पाई। क्यों? क्योंकि यहां से ये बेंड था, ये पाइप बेंड था। मतलब यहां से light जब पहले कंडीशन में light ऐसे आ रही थी आपके आंखों पर, मान लेते हैं यहां पर आपकी आंखें हैं, भैया बर्दाश्त कीजिएगा हम थोड़ा सा अच्छा फोटो नहीं बना पाते। अगर यहां पर आपकी आंखें थी, आपकी आंखें देख रही थी फर्स्ट कंडीशन में इस आदमी को, ठीक है, इस आदमी की लचक देखिए, कमरिया लचक रही है इसकी, इसको आप देख पा रहे थे। दूसरे कंडीशन में क्या है, आपको इसको बेंड कर दिए, पाइप कैसे बना दिए भैया, पाइप को ऐसे लिए, थोड़ा सा इसको ऐसे करके ऐसे कर दिए, तो इस कम, इसकी कमरिया की जो लचक है ना, ये आपको कैसे दिखेगी, इस कमरिया की लचक कैसे दिखेगी आपको? क्योंकि light यहां से इसकी लचक की जो आई तो यहीं पर आके रुक गई, इसकी लचक आपके आंखों तक नहीं गई, तो ये आदमी का नचनिया बजना आपको नहीं दिख पाया। क्लियर है? तो यानी कि हम यहां से क्या सीखे कि light हमेशा सीधी रेखा में मूव करती है। क्लियर हो गया? चलिए अब एक चीज और आगे बढ़ते हैं। अब अगला चीज हम लोग सीखते हैं, जो light का जो स्पीड है दोस्त, light जो मूव करती है वो तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड की रफ्तार से मूव करती है दोस्त। बहुत सारी किताबों में आपको ऐसा भी लिखा रहता है 2.99। दोस्त देखिए 2.9, इसके आगे भी बहुत सारा संख्या है, अब उतना सारा संख्या याद रखना पॉसिबल नहीं है दोस्त। तो इससे सिंपल क्या हो जाता है कि हम लोग तीन पकड़ लेते हैं, 2.99 को हम लोग तीन समझ सकते हैं ना दोस्त, लगभग अपना कैलकुलेशन को फास्ट करने के लिए। अब इतना बड़ा बड़ा कैलकुलेशन करेंगे दोस्त, गुना भाग करना पड़ेगा, बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो अपना कैलकुलेशंस को इजी करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको हम लोग तीन मान लेते हैं, इसके आगे भी संख्या है दोस्त, ठीक है, इसको तीन मान लेते हैं। तो हम लोग क्या बोल लेते हैं, तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड, या फिर इसका स्पीड को three into ten to the power eight metre per second हम लोग मान लेते हैं, या three into ten to the power five kilometre per second. इसको जैसा भी आपको समझ लीजिए। क्यों? अरे दोनों तो सेम ही है ना बाबू, यहाँ किलोमीटर है तो तीन शून्य इसमें घटा ना दिए यार, किलोमीटर लिख के, इसमें तीन शून्य बढ़ा दिए मीटर लिख के, बात तो बराबर है ना भाई। तीन शून्य बढ़ा दीजिएगा तो मीटर कर दिए, तीन शून्य घटा दीजिएगा तो किलोमीटर कर दीजिए, सिंपल। बाकी मीटर पर, पर सेकंड पर सेकंड दोनों में सेम ही है, कोई अंतर नहीं है। क्लियर है? तो यानी कि light का स्पीड इतना होता है। अब भैया पता है ये स्पीड इतना अधिक होता है ना कि हम लोग का सोच भी नहीं सकते हैं। बहुत सारे जगह पर तो आपको ऐसा लिखा मिल जाएगा कि इतना स्पीड किसी भी चीज का फिजिबल नहीं है light को छोड़ के, इतना ज्यादा स्पीड किसी भी चीज का फिजिबल नहीं है। मतलब सिर्फ light ही है जो कि इतने गति से मूव कर सकती है, चल सकती है, ऐसा लिखा मिल जाएगा आपको। ठीक है, मान भी लेते हैं क्योंकि इतना स्पीड से चल पाना बहुत मुश्किल है। एक चीज और समझ लेते हैं, जो light होता है ना दोस्त, light दो तरह का प्रॉपर्टी को शो करता है, एक पार्टिकल थियरी, एक वेव थियरी। light दो थियरी को शो करता है दोस्त, एक पार्टिकल थियरी और दूसरा जो होता है वेव थियरी को, प्रॉपर्टी को, दोनों को शो करता है। अब पार्टिकल थ्योरी क्या है दोस्त? Class 10 तक हम लोग जो बाबू पढ़ते हैं ना, Class 10 तक, ये हम लोग सारा इसकी प्रॉपर्टी पार्टिकल थ्योरी के हिसाब से पढ़ते हैं। और जो वेव थियरी होता है ना बाबू, ये हम लोग उससे ऊपर क्लास, जैसे ही हम लोग क्लास 11 में आएंगे, 12 में आएंगे या उससे ऊपर क्लास में चलेंगे तो हम लोग वेव थियरी को भी पढ़ेंगे। पार्टिकल थियरी तो पढ़ते ही पढ़ते हैं, वेव थियरी भी पढ़ेंगे दोस्त। लेकिन Class 10 तक जो भी प्रॉपर्टी हम लोग पढ़ रहे हैं सब इसका पार्टिकल थियरी पढ़ते हैं दोस्त। ठीक है, तो 11 12 में जब हम लोग जाएंगे तब हम लोग वेव थियरी पढ़ेंगे। चलिए अब एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। एक स्टेप ये है दोस्त, अभी आपको थोड़ी देर पहले हम लोग बात कर रहे थे, कोई भी चीज हम लोग देखते हैं तो कैसे देखते हैं, रिफ्लेक्शन के हिसाब से। तो एक चीज और हम लोग समझ लें कि रिफ्लेक्शन के पहले light किसी ऑब्जेक्ट से पूरे बढ़िया से पार कर जाती है, मतलब that object allows light to pass through it clearly, बहुत अच्छे से पास करा देता है खुद से। तो क्या उसको बोलेंगे दोस्त, बताइए? आप लोग पढ़े थे, आप लोग क्लास सिक्स में पढ़ना था, बताइए। उसको बोलते हैं transparent object. वस्तु कितने तरह का हो सकता है दोस्त? तीन ही तरह का ना हो सकता है। आप क्लास सिक्स में पढ़े थे ना, पढ़े थे ना भैया? ट्रांसपेरेंट, ट्रांसलूसेंट और opaque object पढ़े थे, याद आया? थोड़ा थोड़ा याद आ रहा होगा, नहीं याद आ रहा होगा हम फिर इसे याद दिला देते हैं। transparent object मतलब जिससे light पूरे बढ़िया से पास कर जाए। क्या बोले थे दोस्त? ट्रांसपेरेंट, transparent object जिससे light बढ़िया से पास कर जाए, ठीक है। दूसरा ट्रांसलूसेंट, ट्रांसलूसेंट मतलब जिससे light बढ़िया से पास ना कर पाए, मतलब पार्शियली पास करे, पार्शियली को वो रोक दे। और तीसरा होता था ओपेक, opaque object था दोस्त। ओपेक क्या बोलता था? ये अपारदर्शी था। ये पारदर्शी, अपारदर्शी और ट्रांसलूसेंट का हिंदी दोस्त बहुत कठिन है थोड़ा सा मेरे लिए। पारभासी या कुछ इस तरह से हो सकता है, पारभासी ही शायद था, लेकिन अब बढ़िया से हमको नहीं याद है दोस्त। पारदर्शी, पारभासी और अपारदर्शी, ऐसे ही कुछ था। तो अब आपको यह समझना है, transparent होता है जो light को पूरी तरीके से पास करा दे। Example plain glass, plain plastic, पानी, ये सब क्या है, light को पूरे तरीके से पार करा देती है अपने से। अगर सामने रख दिया जाए तो आपको पता ना चलेगा कि सामने कुछ रखा हुआ भी है। ट्रांसलूसेंट किसको बोलेंगे दोस्त? जैसे एक कागज में ऑयल पेपर, उसके ऊपर तेल लगा दीजिएगा, उसके ऊपर आप चाहे तो बटर पेपर रख लीजिए, आप चाहे तो क्या बोलते हैं, एक ईस्ट ग्लास आता है या फ्रोस्टेड ग्लास आता है, उसको देख लीजिएगा, आपको लगेगा कि पीछे कोई है, लेकिन उसका चेहरा बढ़िया से नहीं देख पाइएगा, ऐसा हो जाएगा। ओपेक तो भैया जो भी चीज़ सब ओपेक है आपको दिखता है, हम ओपेक हैं, दीवार ओपेक है, ये बोर्ड ओपेक है, आपका झोला ओपेक होगा, आपका बुक ओपेक ओपेक होगा, सारा चीज़ ओपेक होगा, अपारदर्शी से light पास ही नहीं कर पाएगा दोस्त, ठीक है। तो अब हम लोग यहां पर ये क्यों हम आपको बताएं हैं, आपको जब हम लोग रिफ्रैक्शन पढ़ेंगे दोस्त, पहला तो रिफ्लेक्शन पढ़ेंगे, और जब रिफ्रैक्शन पढ़ेंगे तब हम फिर दोबारा से आपको ये वाला चीज को याद दिलाएंगे, रिफ्लेक्शन में भी याद दिलाएंगे और रिफ्रैक्शन में भी याद दिलाएंगे। रिफ्लेक्शन क्यों होता है?
कोई भी light कहीं पर जाके पड़ती है तो वहां से लौट के क्यों आती है? एक छोटा सा उदाहरण देते हैं। आप अपने मित्र के यहां जाते हैं और वहां से लौट के आ जाते हैं। क्यों लौट के आते हैं? भैया उनके दरवाजे पे ताला लगा होता है। अब ताला लगा है तो क्या कीजिएगा, आप उसके घर में तो घुस नहीं पाइएगा ना, तो वहां से लौट के वापस आना पड़ेगा। ठीक उसी तरीके से जब light किसी वस्तु पे पड़ती है और वो वस्तु light को पार नहीं होने देती है तो light रिफ्लेक्ट हो जाता है। अगर पार होने दे देती तो भैया आपको तो कुछ दिखता, हवा के हवा रोक पाती है light को। सोच के देखिए तो एक प्लेन ग्लास को सामने रख दीजिए, पीछे से उसका पॉलिश नहीं हो तो light सामने आर पार हो जाता है। आपको एक इंसिडेंट सुनाते हैं। जब हम लोग पूना में जॉब करते थे दोस्त, तो हमारे प्रोजेक्ट पे एक ट्रांसपेरेंट ग्लास लगा हुआ था। एक महिला आई, चूंकि उनको पता नहीं चल पाया, ग्लास इतना क्लियर था, इतना क्लियर ग्लास था, उनको पता नहीं चल पाया और वो उस ग्लास से टकरा गई और गिर गई। भगवान का लाख लाख शुक्र था कि उनको ज़्यादा चोट नहीं आई, बट वो गिर गई। चोट तो काफ़ी आई, बट कांच का टुकड़ा उनके शरीर को हर्ट नहीं किया, because वो दरवाज़ा जो टफन ग्लास का था, अगर उसमें एजेस होते तो उनको बहुत बहुत तकलीफ होती दोस्त। इसलिए आपको बता रहे हैं, प्लेन ग्लास रख देंगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा सामने कुछ रखा हुआ भी है, ठीक है। इसलिए light का जो रिफ्लेक्शन होता है यहां से होता है दोस्त, opaque object से होता है। इसलिए आपको बताया रिफ्लेक्शन में हम यूज करेंगे इसको। light रिफ्लेक्ट कहां से करता है? light रिफ्लेक्ट तो चूंकि हर ऑब्जेक्ट से करता है, हर ऑब्जेक्ट से light रिफ्लेक्ट करता है, लेकिन सबसे बढ़िया किससे करेगा? opaque object से करेगा। अब बोलेंगे ट्रांसपेरेंट से करे, दिक्कत है, ट्रांसलूसेंट से करे, करेगा तो जरूर, लेकिन आपको बढ़िया से नहीं कर पाएगा, ठीक है। चलिए अब light का रिफ्लेक्शन हम लोग को पढ़ना है दोस्त। ये सबसे इंपॉर्टेंट है हम लोगों का, Class 10 का या किसी भी क्लास का, ये सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है। अब इसको हम लोग इरेज कर लें और उसके बाद रिफ्लेक्शन ऑफ light पढ़ेंगे दोस्त। बहुत मजेदार है, बहुत इंटरेस्टिंग। ये चैप्टर ही दोस्त इतना इंटरेस्टिंग है क्योंकि हम लोग को रियल लाइफ को ये टच करता है, हर जगह रियल लाइफ को टच करेगा, हर जगह। आपको कुछ सवाल भी पूछेंगे दोस्त, बहुत मजेदार मजेदार सवाल पूछेंगे दोस्त, और आपको हम लोग शेयर करेंगे आपके साथ। चलिए अब इसमें रिफ्लेक्शन ऑफ light हम लोग पढ़ेंगे। अभी हम लोग समझे क्या रिफ्लेक्शन ऑफ light कहां संभव है, opaque object संभव है। तो जैसे मान लेते हैं कि ये एक सरफेस है, प्लेन ग्लास समझ लेते हैं, ऐनक जिसे हम लोग अपना मुंह देखते हैं दोस्त। चलो ठीक है, ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, इसको क्या बोलते हैं? रिफ्लेक्टिंग सरफेस। इसको बोलेंगे दोस्त रिफ्लेक्टिंग सरफेस यानी कि परावर्तक सतह, ऐसे ही कुछ बोलेंगे दोस्त, परावर्तक सतह, ठीक है। अब light क्या हो जाता है कि light इसके ऊपर आएगी, light इसके ऊपर आई, तो light आई तो क्या बोलेंगे दोस्त इसको, अब यहां से वापस गई भी ऐसे टकरा के, है ना, तो यहां से आई और यहां से लौट गई, तो इसको क्या बोलते हैं, अगर एक इसके ऊपर हम लोग नॉर्मल ड्रॉ करें, नॉर्मल किसको बोलते हैं, नॉर्मल एक परपेंडिकुलर लाइन को बोलते हैं दोस्त, जो इस पॉइंट पे, जिस पॉइंट पर आकर मिली है इसी पॉइंट पे और अगर एक हम लोग परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर दें, इसको हम लोग नॉर्मल बोल देते हैं दोस्त, नॉर्मल बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे बोलते हैं दोस्त इसको। और इसको क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्टेड रे। इंसिडेंट रे मतलब आपतित किरण, इसको क्या बोलते हैं दोस्त, परावर्तित किरण, और इसको बोलते हैं नॉर्मल। अभिलंब भी इसको बोल देते हैं दोस्त हिंदी में, अभिलंब। तो क्या होता है, आपतित किरण, परावर्तित किरण, ये परावर्तक सतह से अभिलंब, इतना सारा चीज हो गया दोस्त। यहां पर जो अभिलंब यानी नॉर्मल से जो एंगल बनेगा इसको क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्या बोलते हैं दोस्त इसको, angle of incidence, angle of incidence यानी कि आपतन कोण बोलते हैं। सो क्या बोलते हैं दोस्त, आपतन कोण। इसको क्या बोलते हैं, angle of reflection, angle of reflection. इसको क्या बोलते हैं, परावर्तन कोण, परावर्तन कोण, ठीक है। इसको हम लोग आई से इंडिकेट करते हैं दोस्त, इसको हम लोग आर से इंडिकेट करते हैं। क्लियर है, आई इंसिडेंस, आर रिफ्लेक्शन, ठीक है, एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। यहां तक में तो कोई दिक्कत नहीं होगा बाबू। चलो अब आगे हम लोग देखते हैं। अब यहां पर क्या बोलता है, <clears throat> परावर्तन का जो नियम है, परावर्तन का नियम है, क्या बोलता है, पहला नियम बोलता है, पहला जो लॉ है दोस्त, ये बोलता है कि आपतित कोण और परावर्तित कोण बराबर होते हैं, यानी कि angle of incidence, angle of incidence is equal to angle of reflection. ये पहला नियम है। मतलब जिस एंगल से ये इंसिडेंट रे आएगी, हम लोग एंगल किसको पकड़ते हैं दोस्त, कहां से पकड़ते हैं? इस नॉर्मल से पकड़ते हैं, ना कि इस बेस से पकड़ते हैं, नॉर्मल से पकड़ते हैं। नॉर्मल से ये जो इंसिडेंट रे है, जो इसके बीच में जो एंगल बन रहा है, ये एंगल को इंसिडेंट एंगल बोलते हैं। ये एंगल उसी तरह के रिफ्लेक्टेड एंगल से, इस एंगल से जो रिफ्लेक्ट की उसके, ये दोनों एंगल बराबर होते हैं। मतलब जिस एंगल से आएगी उसी एंगल से लौटेगी। मतलब अगर ये 40 डिग्री से इंसिडेंट कर रही है तो 40 डिग्री से रिफ्लेक्ट भी करेगी, अगर 50 डिग्री से इंसिडेंट करती है तो 50 डिग्री से रिफ्लेक्ट करेगी, अगर 60 डिग्री से करेगी तो 60 डिग्री से रिफ्लेक्ट भी करेगी। यानी जितने एंगल से आएगी उतने एंगल से जाएगी। इसका आना और जाना बिल्कुल एक समान होता है दोस्त, ठीक है। चलिए ठीक है, अब सबका थोड़ा नाम लिख दें। मान लेते हैं इसको ओ बोलते हैं, इसको ए बोलते हैं, इसको बी बोलते हैं, इसको सी बोलते हैं, हाँ इसको पॉइंट ऑफ इंसिडेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्त? पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, आपतन बिंदु। क्या बोलते हैं दोस्त? आपतन बिंदु। आपतन बहुत कलिष्ठ शब्द है दोस्त, आपतन बिंदु, वेरी गुड। आ, अब देखिए, अब इसमें क्या बोलता है, पहला लॉ तो था इंसिडेंट एंगल और रिफ्लेक्टेड एंगल दोनों बराबर होते हैं। दूसरा होता है दोस्त कि आपतित किरण यानी कि एओ, परावर्तित किरण ओबी, आपतन बिंदु पे डाला गया लंब ओसी, यानी कि incident ray, reflected ray and the normal which is drawn at the point of point of incidence, all these three things will be in the same side, in the same plane. Okay, ये सब कहां होता है? सब एक ही प्लेन में होते हैं, एक ही प्लेन में होते हैं दोस्त, एक ही प्लेन में होते हैं, मतलब सरफेस के एक तरफ होते हैं दोस्त। क्लियर हुआ? आपतित किरण, परावर्तित किरण, डाला गया लंब कहां पर? आपतन बिंदु पे, कहीं और पे नहीं दोस्त, आपतन बिंदु पे। तो क्या होगा? तीनों एक ही प्लेन में होंगे, मतलब सरफेस के एक ही तरफ होंगे। क्लियर हो रहा है? बहुत बढ़िया से ध्यान रखिएगा, जब हम लोग इस पे न्यूमेरिकल बनाएंगे दोस्त, सवाल पढ़ेंगे, तो ये हम लोग को बहुत काम आएगा। इसका यूज हम लोग बहुत ज़्यादा जगहों पर करेंगे। आप मैथ्स पढ़ते होंगे ना तो बहुत, अ, वहाँ पर भी इसका इस्तेमाल बहुत जगह पर हो जाता है मैथ्स में हम लोग का, ठीक है। जहाँ पर हम लोग को एरिया फाइंड आउट करना पड़ता है वहाँ पर भी इसका इस्तेमाल हम लोग कर लेते हैं मैथमेटिक्स में।
Class 10 में क्वेश्चन होगा, अगर आप लोग ध्यान दिए होंगे तो इसका, अ, रिलेटेड क्वेश्चन होगा आपका। प्रॉब्लम यूज करते हैं हम लोग इसको। तो अब हम लोग क्या सीखे, angle of incidence, reflection, law of reflection हम लोग सीख लिए दोस्त। अब अगले वीडियो में हम लोग क्या सीखेंगे, रिफ्लेक्शन आखिर कैसे कैसे होता है, कहां से होता है, किस तरह का इमेज बनता है। जैसे रिफ्लेक्शन तो यहां हम लोग प्लेन सरफेस से सीखे दोस्त। सरफेस कितने तरह का होता है जिससे रिफ्लेक्ट हो? दो तरह का। हम लोग तो यहां पर दोस्तों मिरर लिए थे ना, ऐनक लिए थे ना। आप बोलेंगे सर हम ऐनक सीधा नहीं लेंगे, हम ऐसे टेढ़ा ऐनक लेंगे, तो परफेक्ट, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं दोस्त। अगर आप टेढ़ा ऐनक लेंगे तो क्या होगा, टेढ़ा ऐनक लेंगे तो उसका जो रिफ्लेक्शन होगा वो भी टेढ़ा होगा, अलग टाइप का होगा, ऐसा नहीं होगा, उसका थोड़ा अलग टाइप से बनेगा दोस्त। और क्या होगा, तो वही हम लोग सीखेंगे दोस्त अगले वीडियो में। उसमें हम लोग सीखेंगे कि रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो होता है ये तो प्लेन है, अगर कर्व होगा तो क्या होगा, और उसका इमेज कैसे बनेगा, इमेज बनेगा तो किस तरह का इमेज बनेगा, और इसका प्रॉपर्टी क्या होगा दोस्त। इन सब चीज के बारे में हम लोग पढ़ेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। इसको ध्यान समझिएगा, नोट्स जरूर बनाइएगा, जहां पर भी दिक्कत हो जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा दोस्त, हम लोग उसको रेक्टिफाई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू दोस्त, बाय दोस्त।